नेपाल के बुजर्व पी-म खड़क प्रसाद ओली इस उम्र में दिल दे बैठे दिल की सौधे बाजी में वो एक खानी ट्रैप में जा फसे और भारत नेपाल के सम्बंधों का सौधा कर लिया ये सारा खेल एक चीनी जासूस न शुरू किया जो नेपाल में राजदूत का लबादा ओर कर पहुंची थी जबकि थी वो विश्कन्या जिससे शक्या करके ओली की दिल डोल गया भारतिय मीडिया हरूले नेपाल का प्रधान मंत्री केफिसर मा ओली मा थी कालकोनिक्र आपत्ति जनक समचार संप्रेशन गरे पछी नेपाल मा तेसको ब्यापक आलोचना फई रहे कुछ भारतिय टिविबाट प्रशारीत एस्ता समचार बारे सरकार ले राजनितिक्र कानुनी उपाय खोजने बताए कुछ संचार मंत्राल लएको नियमित पत्रकार सम्मिलन मा बोल दे अर्थर संचार तथा सुचना प्रविदी मंत्री डाक्टर युबराज खतिवडाले भारतिय मेडिया मा आये का समचार को सरकार ले भर्शन गरने बताए कुछ है शालकर समचार में पिश्रे स्वा फूल लाज़ा जुच सरकार ले मेडियालाई प्रतिपंत लगाओन ंवंधा मेरिया आहो अनुशा शाहसनद मोशस्छ झसले चिंश्वस्त शाहिक्त्चार म्ने भर्वस पन्होंच यह कुरामा हमी दे कुटनेतिक मात्यांको पनी करिचालान जोड़ने करने हमिशा रधा अस्वास्थ्य रधा हम्रों राष्ट्रा राष्ट्य थे अंदसारों होईंता रधा नेपाल यह को सभी मान ला आँच पुर्याउने किसीं का समचार हरू संप्रसेट नगार्ना हमी अ सम्सक्रा के पुर्याउने करे। अनर्गल प्रचारले सिमा नाग्यो, हद भयो, बक्वास बंद गर, हम्रो राष्टे सार्व भौमिक्तार, भाउगलिक अखंडता को रच्छा को निमित्ता हामी एक धिक को छाउ। विदेश्ची को फुटावर स्वार्थ पुरागर, निती सफल होन दिदेन, यहां क्ये गरने फन्ने हामर कुरा हो। तेस्ते पत्रकार चंद्र काफले सामाजिक संजाल ट्विटर मा लेखनु हुँच, भारतिये मिडियाले प्रमका बारे जसरी अनईतिक समचार प्रसारन गरे कासन, एस बारे भारत इस्तित नेपाली दुतावासले खंडन गरन कीन धिलाई गरे कुश। तेस्ते नेकपाका नेता नवराज सिल्वाल सामाजिक संजाल ट्विटर मा लेखनु हुँच। भारतिये असंचार माद्देमले हामरा प्रधान मंत्री का बारे मा अत्तेन्त निम्न इस्तर मा ओरले रहा अनर case प्रचार वाजी गरी रहेगोश। यो अभिलम्बन रोकियोस प्रधान मंत्रीको सस्ता माथिको प्रहार मुलुक माथिको प्रहार हो। दिदेशी हरुको फुटाउनेर आफनो निहित स्वार्थ पुरागर्ने नितिलाई सफल हुना दिने छाइनौ। तेस्ते परेटम तथा नागरिक उडेन मंत्री योगेस फट्राई सामाजीक संजाल टुईटर मा लेखन हुन्चा। नेपाल का प्रधान मंत्री नेपाली नियता हरुर नेपाल को सवालमा भारतिय संचार माध्देम्मा आई रहेका समचार तथा टिपणी हेर्दा लाग्छा। पूर्विये सब्वेता को उपहास भई रहेको सा। उनिहरुले आफ़ाईलाई सरे आम नंग्याई रहेका सन। दया लाग्षा उनिहरुको चिंतन प्रति।